दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Onlytopstudy चैनल पर। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे भारतीय मुद्रा यानी कि इंडियन करेंसी से संबंधित टॉप थर्टी क्वेश्चन दोस्तों, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं सभी परीक्षाओं के लिए। तो आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। और किसी भी एग्जाम की मास्टर PDF Download करनी है तो आप हमारी वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप नंबर पर जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सौ रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति बनी हुई है? आप इमेज देखकर भी आंसर बता सकते हैं और हर एक क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। बहुत मजा आएगा दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लाल किले की फोटो है दोस्तों, ठीक है, पाँच सौ रुपये के नोट पर पीछे की ओर, तो ये आपको याद रखना है, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, सौ रुपये के नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? तो सौ रुपये के नोट पर दोस्तों कौन सी आकृति छपी हुई है, तो आप लोग यहाँ पर एक बार देख सकते हैं, ये है दोस्तों रानी की वाव, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बीस रुपए के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी हुई है? तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, देखकर भी आंसर बताएंगे तो रहेगा, अच्छा रहेगा, तो जल्दी से देख करके आंसर बता दीजिएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल एलोरा की गुफाएं, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, तीसरे क्वेश्चन का बी हो जाएगा सही उत्तर। सेशन पसंद आए भाई दिल से लाइक कर देना, अपने छोटे भाई बहन को भी शेयर कर देना, क्योंकि अच्छी इन्फॉर्मेशन है, जितने भी बच्चों के पास में पहुंच सके तो बेटर रहेगा। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए दोस्तों, दो हज़ार रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है, जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों। ये छपी हुई है मंगलयान की, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दो सौ रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी तस्वीर छपी हुई है, जल्दी से बताइए दोस्तों। बिल्कुल सभी बच्चों को पता होना चाहिए इन सभी क्वेश्चंस के आंसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सांची स्तूप दोस्तों, ये छपा हुआ है दो सौ रुपये के नोट पर पीछे की ओर, तो राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन ए रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पचास रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? तो पचास रुपये के नोट पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हम्पी के रथ, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, दस रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी हुई है? तो दस रुपये के नोट पर दोस्तों जो तस्वीर छपी हुई है वो है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कोणार्क सूर्य मंदिर की दोस्तों, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी कम बच्चों को ये चीज़ पता होगी, ठीक है। ये बहुत ही बेसिक नॉलेज है जो कि सभी को पता होना चाहिए, चाहे एग्जाम में ये क्वेश्चन ना ही आए बट फिर भी पता होना चाहिए। दोस्तों आठवां क्वेश्चन है, एक रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर रहता है? जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा वित्तीय सचिव के दोस्तों हस्ताक्षर रहते हैं एक रुपये के नोट पर। यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंफ्यूजन रहता है क्योंकि नॉर्मली जो नोट पर दोस्तों सिग्नेचर होते हैं वो आरबीआई के गवर्नर के होते हैं, बट जो एक रुपये का नोट होता है दोस्तों उस पर किसके होते हैं? वित्तीय सचिव के। तो इंपॉर्टेंट है, ये नोट कर लेना। नौवां क्वेश्चन है, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो इस क्वेश्चन का भी दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? वित्तीय मंत्रालय, ठीक है। आरबीआई नहीं है, ये चीज क्लियर कर लेना। Reserve bank of India answer नहीं होगा, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? बहुत ही मतलब इजी सा क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा दसवें क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है, एक रुपए के नोट को कौन जारी करता है? तो एक रुपए के नोट को दोस्तों जारी करता है वित्तीय मंत्रालय, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपए का आईएसओ कोड क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों आईएनआर, ठीक है। जैसे कि दोस्तों डॉलर होता है यूएसडी, ठीक है ना, तो ऐसे ही इंडियन जो करेंसी है वो आईएनआर होती है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में कागजी नोट मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो ये पॉइंट भी आपको जरूर पता होना चाहिए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है दोस्तों, ठीक है। जितने भी कागजी मुद्रा होगी वो आरबीआई जारी करता है, ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह कब चुना गया? जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 2010 में। देखिए 2010 से पहले कोई भी दोस्तों हमारा जो ऑफिशियल चिन्ह था रुपी का वो कोई नहीं था, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। पहले हम बस ऐसे लिख देते थे रुपीज, बट ऐसा कोई ऑफिशियली चिन्ह नहीं था, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह का डिजाइन किसने तैयार किया? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा <clears throat> डी उदय कुमार जी, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। आप इनको यहाँ पर फोटो में भी देख सकते हैं, ऑलराइट। और फोटो का दोस्तों फायदा यही होता है कि आपको हर चीज़ देख के समझ में भी आती है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय करेंसी नोट पर कितनी भाषाएं लिखी होती है? आप लोगों ने देखा होगा पीछे की ओर दोस्तों ये भाषाएं लिखी होती है भारतीय करेंसी पर, ठीक है। ये कितनी भाषाएं हैं काउंट कर लेना दोस्तों, ये 17 है, तो right answer is option C, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो मेरे प्यारे दोस्तों भारत, भारत में पहली बार जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था वो 1969 में हुआ था, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 17 का।
अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? एकदम इजी क्वेश्चन है दोस्तों, सभी को पता होगा, Reserve Bank of India is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बुल एंड बियर शताब्दी का संबंध किससे है? तो ये भी सभी को पता ही होगा दोस्तों, स्टॉक मार्केट से है। कुछ बेसिक से क्वेश्चन है। किस वर्ष नाबार्ड की स्थापना हुई थी? तो नाबार्ड मतलब National Bank for Agriculture and Rural Development, और इसकी स्थापना दोस्तों 1982 में हुई थी, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में नोटबंदी कितनी बार हुई है? तो अगर मैं दोस्तों भारत में नोटबंदी की बात करूं तो कितनी बार हुई है? अच्छा आप लोग अंदाज़ा लगाइए और अगर सही पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए भारत में दोस्तों नोटबंदी हुई है दो बार, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कागजी मुद्रा सबसे पहले किस देश में चली थी? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कागजी मुद्रा सबसे पहले किस देश में चली थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का भी आंसर सभी को पता होना चाहिए। पहली कागज की जो मुद्रा थी दोस्तों आ, वो चाइना में चली थी, चीन में। तो right answer is option B. अगला क्वेश्चन है, भारत में दोस्तों दशमलव मुद्रा प्रणाली कब शुरू हुई थी? यानी कि जो वन टू थ्री ऐसे लिखे हुए सिक्के दोस्तों कब शुरू हुए थे? यानी कि अगर मैं बोलूँ तो दोस्तों दशमलव यानी कि जीरो से दस तक, यानी कि नौ तक जो ये नंबर होते हैं, जैसे एक का सिक्का हो गया, पाँच का सिक्का हो गया, ठीक है, और फिर नोट हो गए दोस्तों दस का, बीस का, ये कब से शुरू हुए थे दोस्तों? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए बोलता हूँ पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा करें क्योंकि हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये शुरू हुई थी दोस्तों आ, 1957 में, ठीक है, 1957 यानी कि एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में दोस्तों शुरू हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में सिक्कों की टकसाल कहाँ पर है? तो भारत में अगर दोस्तों सिक्कों की टकसाल की मैं बात करूं तो ये मुंबई, हैदराबाद, ठीक है, मुंबई हैदराबाद में, मुंबई की मैं इनके वो भी बता देता हूं दोस्तों कब कब स्थापित हुई थी। मुंबई जो वाली जो टकसाल है 1830 में हुई थी, हैदराबाद की दोस्तों 1903 में हुई थी, कोलकाता की दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ 1990 में हुई थी, ठीक है, 1990 में, और नोएडा की दोस्तों हुई थी 1989 में। तो ये उपरोक्त सभी दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। आप इनके यहाँ पर ईयर भी नोट कर सकते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो उपरोक्त दोनों इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, दस, पचास, सौ, पाँच सौ, एक हजार मूल्यवर्ती किस प्रेस द्वारा जारी किए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का देखिए हजार के तो वैसे आने बंद हो गए हैं, तो यहाँ पर आप दो हजार कर लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये दोस्तों जारी किए जाते हैं आपके नासिक और आ, दोस्तों महाराष्ट्र द्वारा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग रहेगा ऑप्शन ए, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय मुद्रा रुपए की आधिकारिक विनिमय दस संबंधित है, सॉरी दर संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? चुनी हुई विदेशी मुद्राओं के समूह से। तो राइट आंसर डी रहेगा दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन है छब्बीसवां भी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हवाला क्या है? देखिए हवाला आपने कई बार सुना होगा अपनी लाइफ में कि हवाला से ऐसे पैसे पकड़े गए, कुछ इस प्रकार से न्यूज़ भी बहुत सारी आती है। ये एक्चुअल में होता क्या है दोस्तों? ये एक्चुअल में विदेशी मुद्रा का अवैध कारोबार होता है। यानी कि एक बार छोटा सा एक वो मैं बता देता हूँ, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं। मान लीजिए हवाला के थ्रू दोस्तों किसी ने यहाँ से पैसे भेजे बांग्लादेश में, ठीक है, तो वहाँ पर पैसे आपका कोई रिसीवर होगा जिसको आप कॉल करके बोलेंगे, वो वहाँ पर रिसीव कर लेगा, कुछ ऐसे पर्ची वर्ची के थ्रू जाते हैं, ठीक है। बस ऐसे ही गेम चलता है, ये इलीगल होता है दोस्तों बेसिकली, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में सर्वप्रथम पत्र मुद्रा का चलन कब प्रारंभ हुआ था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1806 ईस्वी में, तो राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर, आ, कर नई मुद्रा चलाना कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? पुरानी मुद्रा को समाप्त करके नई मुद्रा को चलाना क्या कहा जाता है? डीमोनेटाइजेशन, यानी कि विमुद्रीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में नोट जारी करने की को कौन सी प्रणाली अपनाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल न्यूनतम आरक्षित प्रणाली, यानी कि दोस्तों राइट आंसर बी रहेगा तीसवें क्वेश्चन का। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रुपए का सर्वप्रथम किस वर्ष अवमूल्यन किया गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1949 में, तो ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, भारत में नोटबंदी को कितने साल पूरे हो गए हैं? सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताने की कोशिश करिए, उसके बाद मैं आंसर बता देता हूँ इसका। देखिए भारत में नोटबंदी को कितने साल पूरे हो गए हैं? तीन साल पूरे हो गए हैं, तो राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, आज का जो टेस्ट का क्वेश्चन है हमारा, टेस्ट का क्वेश्चन दोस्तों ये वाला है, ठीक है। इसमें आपको आंसर बताना है कि भारत में नोटबंदी कितनी बार हुई है। सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, ठीक है। और ये आपकी आज की वीडियो है, कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ में, अपने छोटे भाई बहन जो भी तैयारी करते हैं किसी भी एग्जाम की, उन तक जरूर भेज देना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। जो भी अच्छी नॉलेज होती है दोस्तों अपने छोटे भाई बहन को भी शेयर कर दिया करें, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। आपको कोई भी एग्जाम की PDF Download करनी है तो हमारे वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पर जाकर आप विजिट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।